नमस्कार, मेरी आज की इस वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए एक्सरसाइज 1.2 Integers के आगे के क्वेश्चंस करते हैं। Question third, verify the following properties. First है कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी ऑफ एडिशन, हमें वेरीफाई करना है। हम जानते हैं ना कि हम Integers का चैप्टर कर रहे हैं, हमें कह रहा है कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी ऑफ एडिशन को आप वेरीफाई करके बताओ। ठीक है, अब पहले देखते हैं कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी होती क्या है। यदि a plus B करें is equal to B plus A, यदि ऐसा हो तो ये है आपकी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी और ये है एडिशन की प्रॉपर्टी। ठीक है, a plus B is equal to B plus A. चलिए हम अज्यूम कर लेते हैं, a को हम वन मान लेते हैं और b को हम टू मान लेते हैं, लेकिन एक हम कोई भी मान लीजिए इसी को मैं नेगेटिव ले लेती हूँ। क्यों? क्योंकि Integers की बात हो रही है। Integers जो होते हैं होल नंबर में जब आप नेगेटिव नंबर्स लेते हैं तब जाके वो इंटीजर बनता है, है ना। तो इसीलिए मैंने एक नंबर नेगेटिव ले लिया। अब चलिए देखिए हम इसको वेरीफाई करते हैं। ए प्लस बी, देखिए हम पहले लेफ्ट हैंड साइड ले लेते हैं। लेफ्ट हैंड साइड में ए प्लस बी है, ए प्लस बी, इसको हम पहले देखते हैं क्या आता है। ए की जगह में हमने रखा वन, बी की जगह में रखा माइनस टू। सॉल्व करिए, one plus minus minus two, two में से वन तो आया माइनस वन। ठीक है, अब हम आर एच एस ले लेते हैं। आर एच एस है हमारा B plus A, B plus A, B की वैल्यू क्या है माइनस टू, ए की वैल्यू क्या है वन। अब देखिए प्लस माइनस माइनस टू में से वन गया वन आया, और two is greater so minus one आया। देखिए इसका मतलब है कि आपका जो एल एच एस है और आर एच एस है इक्वल है, तो ये हो गया आपका हेंस वेरीफाइड। तो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी ऑफ एडिशन हमने यहाँ पर वेरीफाई कर दिया। ओके, बी है associative property of addition. Associative property होती क्या है? M plus N plus P is equal to M plus N plus P, यानी कि ये यदि ऐसा है, यानी आप दो को पहले सामने वालों को ब्रैकेट में ले लीजिए, बाद में यदि पीछे के आप जो नंबर्स हैं उन्हें ब्रैकेट में लेते हैं तो भी जो इनको प्लस करने पे तीनों नंबर्स को सेम आता है आंसर। ठीक है, इसको अपने को प्रूफ करना है। चलिए हमने m is equal to one माना, n is equal to minus two माना, p is equal to हम एक थ्री ले लेते हैं। ठीक है, चलिए L H S m plus n plus p, देखिए m की जगह में है वन, n की जगह में क्या आ रहा है आपका माइनस टू। ठीक है, और प्लस पी, पी की जगह में है थ्री। सॉल्व करते हैं इसको। देखिए वन प्लस माइनस माइनस ये हो गया और यहाँ है थ्री, टू में से वन गया वन आया एंड टू is greater तो माइनस वन आ गया थ्री। अब देखिए थ्री में से वन गया टू आ गया, थ्री is greater, यानी आंसर वन प्लस यानी m plus n plus p जब हमने ऐसे सॉल्व किया तो हमारा आंसर टू आता है। ओके, अब हम आर एच एस देख लेते हैं। आर एच एस में मैंने कैसे लिखा है, m plus n plus p, हमने ब्रैकेट जो लास्ट के टू नंबर्स हैं उनमें लिया है। चलिए वैल्यू पुट करते हैं। एम की वैल्यू हमने ली है वन, एन की वैल्यू ली है हमने माइनस टू और पी की वैल्यू है हमारी थ्री। ठीक है, ब्रैकेट हमने यहाँ लगाया है। चलिए सॉल्व करते हैं। ये हो गया वन, थ्री और ये माइनस टू है, ये प्लस है ये माइनस है, यानी कि माइनस होगा। थ्री में से टू गए आ जाएगा वन, ब्रैकेट के सामने वन था, यहाँ पर आपका प्लस वन आया, यानी कि ये हो गया वन प्लस वन, कितना हो गया टू आ गया, यानी आपका एल एच एस और आर एच एस हो गए सेम, यानी L H S is equal to R H S हो गया। यही तो आपको प्रूफ करके बताना था। ठीक है, तो आपने यहाँ लिख दिया हेंस वेरीफाइड। ये थी आपकी associative property of addition. C है कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी ऑफ मल्टीप्लिकेशन। देखिए कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी क्या होती है, m cross n, m multiplication n is equal to n multiply by m, दोनों इक्वल होते हैं, ये कहलाता है कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। ठीक है, हमने m is equal to one, n is equal to minus two लिया था। चलिए वैल्यू पुट करके देख लेते हैं। यहाँ पर भी हम L H S R H S कर सकते हैं या हम सीधे सीधे रख के देख लेते हैं। ठीक है, m into n, m into n कितना आ गया, two into one two and plus minus minus, यानी m into n is equal to minus two, यानी एल एच एस देखा जाए तो माइनस टू आ गया। अब एन इंटू एम देख लेते हैं। एन की वैल्यू है आपकी माइनस टू, एम की वैल्यू है वन, है ना। ये देखिए एन की वैल्यू माइनस टू, एम की वैल्यू वन, आप मल्टीप्लाई करो टू इंटू वन टू आएगा, टू यहाँ माइनस है यहाँ प्लस है, माइनस हो गया। अब जरा देखिए m into n, n into m, दोनों की वैल्यू माइनस टू है, यानी कि ये इक्वल हो गया, यानी कि ये हो गया आपका hence verified. Okay, associative property of multiplication ये है डी। एसोसिएटिव प्रॉपर्टी अभी हमने और एक बार किया था, तो देखिए आपके लिए यहाँ मल्टीप्लिकेशन का है associative property M N P, three आपको थ्री नंबर्स लेने होते हैं। ठीक है, ये हो गया इज इक्वल टू आपको प्रूव करना है एम एन क्रॉस पी या मल्टीप्लाइड बाय पी, यानी आप यदि दो आपके जो ये नंबर्स हैं, फर्स्ट टू डिजिट्स हैं आपकी नंबर्स हैं, उन्हें आपने एक बार ब्रैकेट में ले लिया एंड आफ्टर that जब आप लास्ट टू को भी ब्रैकेट में लेते हो तो भी जब आप मल्टीप्लाई करते हैं ना तो आंसर सेम आता है। चलिए एम इज इक्वल टू हम वन मान लेते हैं, n is equal to minus two, p is equal to three हमने माना था ना।
अब देखिए L H S R H S करना शुरू करते हैं, या हम सीधे सीधे यहाँ कर देते हैं। देखिए एम, एम वन है, एन है माइनस टू, पी क्या है आपका थ्री, ठीक है। पहले हम ये जो फर्स्ट टू नंबर्स हैं उन्हें हम ब्रैकेट में ले रहे हैं, इन्हें सॉल्व करते हैं। टू वन जा टू हो गया, प्लस माइनस माइनस हो गया, इंटू थ्री, थ्री टू जा हो गया सिक्स, प्लस माइनस माइनस, यानी कि माइनस सिक्स आ गया। इसको देखिए, एम, एम की वैल्यू वन, एन की वैल्यू आपने माइनस टू लिया है, पी की वैल्यू है थ्री, आप सॉल्व करेंगे तो वन इंटू थ्री टू जा हो गया सिक्स, माइनस का हो गया, यहाँ प्लस है या माइनस है, माइनस सिक्स आ गया। अब जब आप वन से सिक्स मल्टीप्लाई करते हो तो सिक्स आता है, ये भी प्लस, ये प्लस है, ये माइनस है, माइनस सिक्स हो गया। अब जरा देखिए, यानी कि ये एल एच एस है, ये आर एच एस है, दोनों ही इक्वल आ रहे हैं, है ना। बस यही तो आपको सॉल्व करना था, यानी कि एसोसिएटिव प्रॉपर्टी ऑफ मल्टीप्लिकेशन जो है हमने प्रूव कर दिया कि Integers के लिए ये प्रॉपर्टी लगती है, यानी ये हो गया आपका हेंस वेरीफाइड। ओके, ई है distributive law of multiplication over addition. देखिए डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ यानी कि, और वो भी आप क्या देख रहे हो, मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन के लिए, और ओवर एडिशन यानी ये ऐसा है n plus p is equal to m multiplied by n plus m multiplied by p, ठीक है। M multiplied by n plus p is equal to m multiplied by n and m multiplied by p, ठीक है। तो अब हम L H S and R H S proof करते हैं कि दोनों इक्वल हो रहे हैं कि नहीं। चलिए m is equal to मैंने वन ले लिया, n is equal to minus two ले लिया और p is equal to ले लिया थ्री। चलिए अब हम एल एच एस, फिर से मैं एक बार L H S R H S लिख देती हूँ, आप चाहे तो नहीं भी लिख सकते हैं, जैसे मैंने आपको बताया वैसे भी किया जा सकता है। हम एल एच एस में ले रहे हैं m multiplied by n plus p। चलिए इसको वैल्यू पुटअप करिए, यहाँ पर m की वैल्यू है वन, ये मल्टीप्लिकेशन है यहाँ पर। अब n, n की वैल्यू है माइनस टू, p की वैल्यू है थ्री, ठीक है। चलिए इसे सॉल्व करते हैं, वन मल्टीप्लाइड बाय, अब थ्री ये प्लस का है ये माइनस का है, तो प्लस माइनस माइनस होगा, थ्री में से टू गए वन आएगा, three is greater number so positive sign. अब वन में वन मल्टीप्लाई करने पे आया वन, यानी लेफ्ट हैंड साइड वन आ रहा है। आइए अब देखें right hand side, right hand side m multiplied by n, m multiplied by, अच्छा पहले हम m multiplied by n plus m multiplied by p, ये हमारा आर एच एस है, इसको रखते हैं। अब इसमें वैल्यू हम m की वैल्यू है वन मल्टीप्लाइड बाय माइनस टू, ठीक है, प्लस m की वैल्यू है वन मल्टीप्लाइड बाय p यानी थ्री। चलिए सॉल्व करें, टू वन जा टू हुआ, प्लस माइनस माइनस हुआ, प्लस थ्री वन जा थ्री, थ्री ये प्लस का है ये माइनस का है यानी माइनस होगा, थ्री में से टू गए वन आया, three is greater so positive sign, यानी आर एच एस यहाँ वन आ गया, एल एच एस भी वन आ गया है, L H S is equal to R H S, hence verified.
ओके फ्रेंड्स, मेरे वीडियोस को सब्सक्राइब कीजिए, इन्हें लाइक कीजिए और हाँ, अपने फ्रेंड्स को इसे शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। और जो बेल आइकन है उसमें ऑल पर आप प्रेस कर दीजिए, ठीक है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले सम्स के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।